Hello and welcome to the studio traders. Apollo hospital को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। एक्चुअली अपोलो हॉस्पिटल में अभी एक दिन पहले ही हमने शायद मंगलवार को एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया था जिसमें हमने बाइंग एग्जीक्यूट की थी। उसके प्राइस एक्शंस अलग थे। जस्ट बाइंग का लेवल मेरा और भी नीचे था क्योंकि सेलिंग का प्राइस जो हमारा है वो three seven five six one nine zero हमने अप साइड में जाकर के सेल किया। क्यों सेल किया? प्राइस काफ़ी स्पीड से नीचे की दिशा में गिरा और इसके अंदर काफ़ी अच्छे प्रॉफिट्स हो रहे हैं। नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड का के अराउंड हमारे प्रॉफिट चल रहे हैं, जबकि ज़्यादा समय नहीं हुआ अभी ट्रेड एग्जीक्यूट की। इस वाली कैंडल इस वाली कैंडल पर कहीं हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ था। सो, क्या रीज़न है आज जो हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया, एक्चुअली इसके अंदर volume की कंफर्मेशन थी एंड volume की कंफर्मेशन के अकॉर्डिंग ही ये ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया। इसके अंदर हमने अपनी एंट्री ली है। तो ये समझने की कोशिश करेंगे किस तरह से आप volume की कंफर्मेशन के साथ में एक ट्रेड को एनालाइज कर सकते हो। अब जैसे अपोलो हॉस्पिटल का ये जो ट्रेड है हमारा, उस दिन भी हमने ड्राइंग करके आपको समझाया था कि क्यों हमने इसके अंदर बाइंग की है। अब ये देखिए एक अपना ही लेवल है, यहाँ पर प्राइस आ रहा है आपका, बार बार इस दिशा में नीचे की तरफ ये गिर रहा है, बट यहाँ से इसको रिजेक्शन मिल रहे थे। यहाँ पर प्राइस आया, यहाँ से फिर से ऊपर की दिशा में निकल गया और फिर ये ऊपर की तरफ जा रहा है, बट यहाँ पर दो तीन दिन से कंसोलिडेट कर रहा था क्योंकि हमारे इस सपोर्ट लाइन के पास में आकर के प्राइस यहाँ से बार बार अप साइड की तरफ जा रहा था, इस वजह से हमने इसके अंदर बाइंग की थी। प्राइस यहाँ पर आ रहा था और ये अप साइड की तरफ इसके अंदर मूवमेंट हमें दिख रहे थे, हम इसके अंदर बाइंग कर रहे थे। बट आज के दिन क्या हुआ कि मार्केट नीचे की दिशा में गई है। ऐसा क्या हुआ कि हमने इसके अंदर सेल साइड की पोजीशन अपनी क्रिएट की है, इस चीज को समझिए। कल की जो मार्केट थी इसने एक डाउन मूव हमें शो किया था। मार्केट क्लोज होते होते लास्ट मूवमेंट में अच्छी खासी volume आई और प्राइस हमारा अपने इन सभी सपोर्ट्स को ब्रेक करके नीचे की तरफ चला गया क्योंकि वॉल्यूम्स की कंफर्मेशन है। प्राइस ने कल अपने सपोर्ट्स के नीचे की दिशा में जाकर के क्लोजिंग दी है। आज हमें हमारा एक लेवल आइडेंटिफाई करना था बिकॉज प्राइस में अक्सर ऐसा होता है ना कि प्राइस इस तरह से डायरेक्ट नहीं गिरेगा, अगर इसे गिरना है तो थोड़ा सा रिट्रेस करेगा ऊपर की दिशा में, फिर से नीचे, फिर ऐसे ऊपर की दिशा में, फिर नीचे, ये ऐसे गिरता है। हमें करना था क्या कि अपना ये जो स्विंग हाई है या यूं कहें कि लोअर हाई है, इन पॉइंट्स को हमें आइडेंटिफाई करना। अब हमने इसके अंदर अपने लेवल आइडेंटिफाई किए एंड लेवल पर पहुंचने के बाद में हमने इसके अंदर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। कौन से वो लेवल्स हैं और क्या हमारा कैंडल्स के थ्रू एनालिसिस रही है, इसके ऊपर समझते हैं। अभी ड्राइंग के थ्रू हमने क्या क्लियर करने की कोशिश की कि क्यों हम इस स्टॉक को ट्रेड कर रहे हैं डाउन साइड की तरफ। काफी अच्छा मूवमेंट हो रहा है इसके अंदर। एंड अभी डे टाइम फ्रेम पर आ जाओ। ये हमारा डे टाइम फ्रेम का लेवल है जहां से हमने इसके अंदर अपनी बाइंग एग्जीक्यूट की थी। कल के दिन मार्केट ने क्या किया कि हमारे सपोर्ट के नीचे आकर के प्राइस ने क्लोजिंग दी और जब यहाँ पर आप वॉल्यूम्स देखोगे तो volume के भी ब्रेकआउट आपको दिखेंगे। कल लास्ट मूवमेंट की volume जब देखनी है, हमें फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर चलते हैं और देखिए लास्ट मूवमेंट की कितनी अच्छी volume आई है और प्राइस ने दो ही कैंडल्स में कितना बड़ा मूवमेंट यहाँ पर हम लोगों को शो किया और नीचे की दिशा में आकर के क्लोज हो गई। अगेन प्राइस अप साइड की तरफ गई और same level, same level in the sense three seven five six point nine zero, ये मेरा एंट्री का पॉइंट है और स्टॉप लॉस जो हमने इसके अंदर अपना लगाया है three double seven one point five zero का मेरा स्टॉप लॉस है। तो ये पूरा लेवल है। अब कल के मूवमेंट और इस दिन के मूवमेंट ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून के मूवमेंट, यहां से हमें अपने लेवल्स आइडेंटिफाई करने हैं।
अब हमें ट्रेड एग्जीक्यूट कैसे करना होगा, अब देखिए इस रेंज को हम कर देते हैं डिलीट। ये वाला जो पॉइंट है हमारा 3756.90 का, इस वक्त का अपना जो प्रॉफिट चला है eight thousand nine hundred, nine thousand के अराउंड हम प्रॉफिट के अंदर बने हुए हैं अपने 8800। चलिए इसको चलने देते हैं एंड यहाँ पर आते हैं। अब डे टाइम फ्रेम पर हमने इसके अंदर अपना एक जोन बनाया था। ये जोन कौन सा था हमारा, हमारी एंट्री और स्टॉप लॉस के बीच का जो एरिया है ना, ये हमारा जोन बना था। अब अगर हमें एंट्री लेनी है तो इन्हीं पॉइंट से लेनी है। अब देखिए हुआ क्या है, यहाँ पर कुछ एक पॉइंट्स हम हाईलाइट करेंगे, इसको देखिएगा, जैसे कि ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट, इसके बाद में ये, फिर देखिए यहाँ पर एक स्विंग लगा मेरा, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट। ये पॉइंट्स हैं जहाँ से प्राइस के अंदर अप साइड की मूवमेंट या फिर यूँ कहें कि डाउन मूव, डाउन मूव तो हमें आज शो की है और इससे पहले यहाँ से प्राइस जब जब प्राइस हमारा इस वाले एरिया में आया यहाँ से इसके अंदर अप मूव ही हुआ है। अब फिर से चलते हैं शुरुआत में, हमने क्या कहा, volume के थ्रू इसके अंदर किस तरह से कंफर्म करेंगे कि हमें ट्रेड अपना एग्जीक्यूट करना है। तो देखिए हम सिंपली इसमें अपने लोअर लो लोअर हाइज के कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग कुछ हम स्विंग्स ड्रॉ करेंगे, हाई और ये वाला हमारा लो पॉइंट। अब ये स्विंग्स हमने ड्रॉ कर लिए। अब एक चीज़ देखिएगा, हम लोग अपना टाइम फ्रेम चेंज करेंगे और अगेन चलेंगे हायर टाइम फ्रेम पर। हायर टाइम फ्रेम पर ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून की ये वाली जो कैंडल है हमारी, हम इसको ड्रॉ करेंगे। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून का लो हमने इसलिए मार्क किया बिकॉज ये कैंडल मेरी एक इंपॉर्टेंट कैंडल है और आज के ट्रेडिंग सेशन के लिए ये वाली कैंडल बहुत ज़रूरी है बिकॉज इसका लो ही हमारे लिए अभी ये जो स्विंग्स हमने ड्रॉ किया, आप देखिएगा कि किस तरह से प्राइस इस एक कैंडल के लो पर सपोर्ट्स ले रही है। ओके, चलते सीधे फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। ये लोअर और हायर दोनों ही टाइम फ्रेम्स का एक तरह से बोल सकते हैं मिक्सअप होता है। कैसे हम मर्ज करें लोअर टाइम फ्रेम और हायर टाइम फ्रेम को। हमने क्या किया है, इसको थोड़ा सा और लाइन को डार्क कर देते हैं। कैसे इन स्विंग्स के पास तक मार्केट आ रही है, ये वाला, ये वाला स्विंग, ये वाला स्विंग, और कल प्राइस ने हमारे इस स्विंग के नीचे जाकर के volume के साथ अपनी क्लोजिंग दी। प्राइस ने हमारे इस स्विंग के नीचे निकलते ही एक क्लोजिंग दे दी और volume के अच्छे खासे ब्रेकआउट हमें देखने को मिले। मतलब volume के थ्रू प्राइस ने ब्रेकआउट किया। प्राइस किसी भी एक लेवल या किसी भी एक रेंज के नीचे जब ब्रेकआउट कर रहा है ना, क्योंकि इसी लेवल से तो प्राइस हमारा अभी हमने बताया ना कि प्राइस बार बार मेरा अपसाइड की तरफ जा रहा था, इसके नीचे नहीं निकल पा रहा था। बट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में मार्केट ने डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग दे दी और वॉल्यूम्स ये हैं। डे टाइम फ्रेम पर भी जब हम देखेंगे तो वॉल्यूम्स इसके अंदर ब्रेकआउट्स हमको दिखेंगे, volume के ब्रेकआउट दिखेंगे, मतलब कि सपोर्ट्स को प्राइस ने ब्रेक कर दिया। और अब अगेन आज के दिन अगर हमें इसको ट्रेड करना है तो हम देखेंगे कि प्राइस हमारा हमारे लेवल पर मिले। तो देखिए ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून के लो पर प्राइस हमको मिला, उसके अंदर हमें जो अपने कंफर्मेशंस मिले 3756.90 के, और जो स्टॉप लॉस हमने इसके अंदर लगाया जस्ट अपने स्विंग पर अपना स्टॉप लॉस लगा दिया है कल के कुछ एक लेवल्स को फाइंड आउट करते हुए सेम लेवल हमारा स्टॉप लॉस बना। कुल मिलाकर के ये अपनी प्राइस के एनालिसिस है। कहीं से भी अगर आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना हो या फिर आप डे टाइम फ्रेम के एनालिसिस भी करें ना, तो उसमें volume का एक अहम रोल प्ले होगा। वो दिखाते हैं कि यहाँ पर कितनी क्वांटिटीज़ के साथ इन लेवल्स का ब्रेकआउट किया गया है। एंट्री के कंफर्मेशन के लिए हमने वॉल्यूम्स की हेल्प ली कि मेरे सपोर्ट के नीचे volume ने क्लोजिंग की, प्राइस जब हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है तो वॉल्यूम्स गिर रहे हैं। प्राइस जब हमारा हमारे लेवल, वो डार्क वाली लाइन याद है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जून की कैंडल का लो, वो यहाँ पर कहीं उसका लेवल था। प्राइस जब हमारे उस वाले पॉइंट पर आया, देखिए वॉल्यूम्स इसकी फ्लैट हो गए और यहीं से प्राइस बढ़ा नीचे की तरफ गिर गया। इस तरह से किसी भी ट्रेड को जब आप एग्जीक्यूट करो ना, तो देख लो कि आपके लेवल को क्या कम क्वांटिटीज़ के साथ ब्रेक किया गया है या फिर हैवी क्वांटिटीज़ के साथ ब्रेक किया गया है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज़ हैं, तो most of the time case यही बनता है कि प्राइस के अंदर की जो मूवमेंट है ना, वो यहीं कहीं इन्हीं एक पॉइंट से आपको टर्न होते हुए दिखाई पड़ेंगे। आई थिंक ये एनालिसिस कुछ ज़्यादा हो रही है। देखिए एनालिसिस हमने तो कर लिया, अभी हम क्या करें, इस एनालिसिस को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। एंट्री और स्टॉप लॉस हमने डिफाइन कर दिया और इसके अंदर जो टारगेट हम अपने लगाएंगे थ्री सिक्स सिक्स ज़ीरो, एक तो ये मेरा टारगेट बन सकता है, और या तो फिर थ्री सिक्स फाइव ज़ीरो एक ये वाला लेवल। तो हम एक काम करेंगे ना, थ्री सिक्स सिक्स ज़ीरो तक वेट करेंगे। यहाँ तक अगर प्राइस आता है, क्योंकि लेवल्स के ब्रेकआउट जरूरी हैं। कल की कैंडल का अगर लो ब्रेक करती है मार्केट तो अच्छा मूव हमें देखने को मिल जाएगा, और अगर प्राइस ऊपर की दिशा में जाता है तो कहीं ना कहीं इस एक लेवल तक, इस पॉइंट तक जाकर के प्राइस यहाँ पर साइड भी हो जाएगा। ये ऊपर तो फिलहाल नहीं ही जा पाएगा आज, तो स्टॉप लॉस हम कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं हमारा बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉप लॉस आज के दिन होगा। क्लास में स्टॉप लॉस लगाने के लिए जो क्राइटेरिया हम बताते हैं ना, पूरे के पूरे क्राइटेरिया यहाँ हमको शो कर रही है मार्केट। तो जो स्टॉप लॉस भी लगाई, बहुत आइडियल कंडीशन में हमने स्टॉप लॉस लगाया है। मार्केट है कुछ भी हो सकता है, इस तरह से ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं रहना चाहिए। तैयार रहेंगे हम कि प्राइस ऊपर जाएगा, अगर स्टॉप लॉस जाता है तो चला जाए, लेकिन ठीक है, इतना भी हमको लग रहा है कि, अ, प्राइस यहाँ तक नहीं जाना चाहिए, इस एक लेवल तक यहाँ कहीं आए और यहाँ पर अगर ये क्लोजिंग करता है, अगर साइडवेज हुआ तो, तो इस वाले लेवल तक ही क्लोज कर देगा, और नहीं तो अगर ब्रेकआउट होता है तो अच्छा खासा ब्रेकआउट कल के लो के नीचे हमें देखने को मिल जाएगा और थ्री सिक्स सिक्स ज़ीरो के आसपास हम अपने टारगेट बुक करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स क्या हो रही हैं, कमज़ोर हो रही हैं। प्राइस देखिए अपसेट का मूवमेंट दिखा रहा है बट वॉल्यूम्स कमज़ोर हो रहे हैं। ये दिखाता है कि प्राइस में अप मूव जो हो रहा है वो इतना स्ट्रांग नहीं है। अगर ब्रेकआउट हुआ तो एक बड़ी सी ब्लैक कैंडल बनेगी और प्राइस फिर से नीचे। एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है सिक्स थाउजेंड टू हंड्रेड, देखिए नाइन थाउजेंड पर थे और सिक्स थाउजेंड पर हम आ चुके हैं। <laughs> चलिए ये सब चलता रहेगा, प्रॉफिट का कम होना ज़्यादा होना, जो अपनी एनालिसिस है उसके ऊपर बिलीव करके हमें प्राइस को होल्ड करना है, बस इतना सा हमारा काम है। इसके आगे सारा का सारा काम मार्केट का है, तो मार्केट को मार्केट का काम करने देते हैं। हमारा काम हो चुका है, अब हम सिर्फ और सिर्फ वेट करेंगे। थैंक्स एंड हम कोई एक्टिविटी करते हैं या फिर कोई एक्शन लेते हैं इसके अंदर तो इन्फॉर्म करते हैं आपको।
ਹਰ ਵੇਲੇ ਰਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰਾ ਹੀ ਖਿਆਲ ਵੇ, ਹਰ ਵੇਲੇ ਰਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ, ਹਰ ਵੇਲੇ ਰਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰਾ ਹੀ ਖਿਆਲ ਵੇ। ਮੈਂ।
ਚੰਗੀ ਲੱਗਨੀ ਆਂ ਢੋਲਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਵੇ। ਮੈਂ ਚੰਗੀ ਲੱਗਨੀ ਆਂ ਢੋਲਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਵੇ।
आज का ये जो हमारा ट्रेड था, अभी तक हम पोजीशंस को अपनी होल्ड कर रहे हैं और लास्ट टाइम जो हमने आपको बताया था तो प्राइस कहीं इस एक लेवल पर एग्जिस्ट कर रहा था, बट सेम लेवल ही हमारा लो लगा, मार्केट ने एक लो लगाया हमारा बारह बजकर तीस मिनट के कैंडल ने और फिर से प्राइस ऊपर की तरफ चला गया। सिर्फ अपोलो हॉस्पिटल ही ऊपर की तरफ नहीं गया है। जब आप निफ्टी को देखोगे तो निफ्टी ने भी देखिए पंद्रह हज़ार सात सौ पचास रुपये के लेवल से सीधे अप मूव दिखा दिया है, जिसकी वजह से निफ्टी फार्मा के अंदर भी यही वाला मूव हमें देखने को मिला। Nifty pharma indices and pharma sector, देखिए फार्मा में भी सेम सपोर्ट से प्राइस मेरा ऊपर की दिशा तक चला गया। अब बारह हज़ार एक सौ नौ रुपये का लेवल अगर ये डाउन साइड की तरफ ब्रेक हो जाता तो बहुत हद तक पॉसिबल था कि अपोलो हॉस्पिटल भी मेरा नीचे की तरफ आ जाता और हमारा जो टारगेट था three double six zero point one five का, बट प्राइस यहाँ तक नहीं आया और इसने सीधे अप मूव हमें दिखा दिया। सो कह सकते हैं कि एक बड़ा सा मूव हमको दिखा था दस बजकर दस मिनट की कैंडल पर और अभी पूरे दिन तक जो हमने होल्ड किया है अभी भी हम उसी एक कैंडल के अंदर प्राइस को होल्ड कर, तो पूरे दिन की मार्केट हमारी साइड वे है दस बजकर दस मिनट की कैंडल के बाद के। सो अब क्योंकि टाइम नहीं बचा और इंटरडे का सेशन अब कंप्लीट होने वाला है, ख़त्म होने वाला है, तो अब हम यहाँ से बाहर निकल रहे हैं। ये वाली जो हमारी कैंडल बन रही है तीन बजे की कैंडल है और तीन बजकर सात मिनट या फिर नौ मिनट में हम यहाँ पर ऑटो स्क्वायर ऑफ हो जाते हैं, तो उतना मौका हम नहीं देंगे, हम यहाँ से फ़ौरन अब बाहर निकलते हैं। आज का हमारे जो टारगेट है ये एक तरह से रिवाइज्ड टारगेट होगा। डिलीट एंड तीन हज़ार सात सौ सात, तीन हज़ार सात सौ छः, ten thousand one hundred and fifty one, सात सौ छः पॉइंट पंद्रह कॉपी। एक काम करते हैं, सबसे पहले ऑर्डर बुक में चलेंगे एंड हमारा जो स्टॉप लॉस ऑर्डर है इसको करेंगे कैंसिल। ठीक है, stop loss order three double seven point one, three double seven one point five zero पर हमारा स्टॉप लॉस ऑर्डर इसको हमने कैंसिल कर दिया है। एंड अभी क्या प्राइस चल रहा है, तीन हज़ार सात सौ चार दस, प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है। चलिए तो square of N S C paste तीन हज़ार सात सौ चार पॉइंट तीस दस स्क्वायर ऑफ। चलिए ऑर्डर हमने लगा दिया है, लीजिए क्वान्टिटीज निकल गई <laughs> सारी की सारी क्वांटिटीज निकल गई। दस हज़ार पाँच सौ इकसठ रुपये, ten thousand five hundred and sixty one rupees point one five पैसे का प्रॉफिट्स हमने सारा का सारा बुक कर लिया इसके अंदर। और प्राइस अभी थोड़ा सा नीचे की तरफ जा रहा है। अभी का जो हमारा प्राइस चल रहा है तीन हज़ार सात सौ नौ रुपये पच्चीस पैसे का है एंड यहाँ से अब हम एग्जिट हो चुके हैं। सो ऑर्डर बुक एक बार और ओपन करेंगे। फुल प्राइस जो हमारा एग्जीक्यूट हुआ है तीन हज़ार सात सौ चार रुपये दस पैसे पर, तो यहाँ पर एक लाइन हमें पुटअप करनी होगी एंड ओवरऑल प्रॉफिट हमारा टेन थाउजेंड, ठीक है।
तो एक लाइन यहाँ पर रख देते हैं, entry stop loss, actual target and ये हमारा रिवाइज टारगेट। <laughs> पूरा का पूरा एक जो हमारा टारगेट था वो आज अचीव नहीं हुआ। कल हमने रिलायंस ट्रेड किया था, एक्चुअल टारगेट तक प्राइस पहुंचा, बट उससे पहले कि हमें जो मूवमेंट थे वो सही नहीं लगे, तो 18,000 के अराउंड कल हम रिलायंस में भी अपना प्रॉफिट लेकर के निकल गए थे। इस वक्त का जो टाइम हो रहा है 5:54 हो रहे हैं पूरी तरह से 5:54। एंड प्राइस ने देखिए हमारी एग्जिट के बाद में हमने रिवाइज टारगेट बुक कर लिया था अपना 3709.05 पर, और जैसे ही हम एग्जिट हुए हैं, एग्जिट हो जाने के बाद में जैसे स्क्वायर ऑफ टाइमिंग खत्म हुई है, स्टॉक ने पूरा का पूरा टारगेट हमको दे दिया यहाँ पर। बट हम यहाँ से एग्जिट हो चुके थे बिकॉज इंटरडे का सेशन का टाइम जो था वो पूरी तरह से हमारे लिए ओवर हो चुका था, जिस वजह से हम यहाँ पर एग्जिट कर गए थे। तो हमने एग्जीक्यूट किया इसी तरह से बाकी सभी लोगों के जिनके पोजीशंस चल रहे होंगे बाई या शॉर्ट साइड की तरफ, सभी लोग निकले और निकलने के बाद में देखिए बड़ा सा मूवमेंट हमें मार्केट ने दिखाया, और जो हमारा टारगेट था, एक्चुअल टारगेट था 3660.15 का, तो पूरा का पूरा मार्केट ने दिया। हमें जितने रुपए यहाँ पर मिले हैं अब से लेकर के यहाँ तक देखिए 1.26% का, और पूरे दिन में जो प्राइस मूव किया ना, लास्ट में इन चार कैंडल्स ने उतना मूव कर दिया है 1.3% का, 1.2% का इस वाले लेवल पर और नीचे 1.3% का। <laughs> देख रहे हैं पूरे दिन मार्केट साइड और लास्ट में दो प्राइस के अंदर, दो कैंडल्स के अंदर इतना बड़ा मूव आया और पूरा का पूरा टारगेट हमको प्राइस ने दे दिया। हालांकि हम बाहर निकल गए थे। देखिए इससे होता क्या है, एक तरह से सेटिस्फेक्शन मिलता है कि टारगेट आइडेंटिफाई करने के लिए जो तरीके आप फाइंड करो, जिस तरह से हमने देखा कि यहाँ पर हमें टारगेट जो भी है हमारे वो इन एक पॉइंट्स पर लगाने चाहिए। एक्चुअल मार्केट वहाँ तक आया, उसने हमको टारगेट दिया। हम आज अपनी पोजीशंस के अंदर नहीं थे, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता है। कई बार होता है कि हमारे टारगेट से ज़्यादा मार्केट दे जाती है, हमें स्ट्रेस टारगेट मिलते हैं, कई बार होता है रिवाइज करना पड़ता है और कई बार होता है एक्चुअल टारगेट। ठीक है, आज हमें रिवाइज टारगेट मिला, फिर कभी हम देखेंगे actual target. So thanks and अपने TELEGRAM CHANNEL के थ्रू भी हम लाइव मार्केट में वहाँ पर कुछ ना कुछ स्टॉक्स दिया करते हैं या निफ्टी के जो लेवल्स होते हैं वो भी शेयर किया करते हैं। आज की वीडियो यहीं पर खत्म करते हैं और अब हम लोग मिलेंगे अपने कल के trading सेशन में। तब तक के लिए thanks, good bye and we will meet again.